हेलो बच्चों, नमस्कार, जय हिंद। प्यारे बच्चों, इंडियन नेवी की जो अभी एक मेरिट लिस्ट आएगी उसको लेकर के अलग अलग प्रकार की तुम्हारे मन में भ्रांतियां चल रही हैं कि सर आप तो कह रहे थे बहुत vacancy है, बहुत सारे लड़कों का चयन होगा इसमें, यानी कि अभी जो पीएसएल आई इसमें लगातार अभी ज्वाइनिंग पे बच्चे जा रहे हैं और रोजाना हालांकि न्यूज़ भी मिल रही है कि कितने बच्चे जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है जो दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है कि अभी जो हमारी 30 नवंबर को इंडियन नेवी इंडियन नेवी का जो रिजल्ट है 30 नवंबर को जो आ रहा है, ठीक है, 30 नवंबर को जो आ रहा है दोबारा से रिपीट जो होगा, रिपीट का मतलब एक और जो second merit list आएगी उसमें कितने लड़कों का लगभग, कितने बच्चों का लगभग इसमें सिलेक्शन होगा, क्योंकि अभी तो बहुत ज्यादा बच्चा बचा हुआ है जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ है और बहुत कम लड़कों को अभी तक ज्वाइनिंग दी जा रही है। बच्चों एक बात समझना, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, शुरू में vacancy कितनी थी, 1300 प्लस, बढ़ा करके इनको कितना किया गया बच्चों, 4000 प्लस, यानी 4100 कुछ, ठीक है। लेकिन आपको मैं बार बार एक ही बात बता रहा हूं बच्चों, इसकी जो vacancy है बढ़ाकर अब कितनी है, 5000 प्लस। अरे कितनी है, 5000 प्लस। फिर आप कह रहे हो कि सर इतने सारे बच्चों को क्यों नहीं लिया गया? बेटा उसी स्लॉट में ट्रेनिंग होगी जितने बच्चों की हमको शायद शुरू में अभी जरूरत है ट्रेनिंग सेंटर में, क्योंकि आपको मालूम है ये जो ज्वाइनिंग है आपकी जो 30 नंबर को जो रिजल्ट आएगा इसकी ज्वाइनिंग बच्चों कब है, इसकी है अप्रैल में, ठीक है, अप्रैल 2024 में है। अप्रैल 2024 में है मतलब अभी इतना सारा लड़का अभी सिलेक्शन लेगा। 30 नवंबर को जो पीएसएल आएगी इंडियन नेवी की तरफ से, उसमें बहुत सारा लड़का अभी सिलेक्शन लेगा अपना। क्यों लेगा? क्योंकि vacancy इतनी है इंडियन नेवी के पास, खूब सारी है। और इसमें लड़कों को एक ही चीज समझ में नहीं आ रही कि सर बहुत सारे लड़के हैं हमारे आसपास के हैं, यार दोस्त हैं, मित्र हैं, जो भी मिलने जुलने वाले हैं, उनमें से बहुत कम लड़कों का सिलेक्शन हुआ है। आप इस चीज के बारे में इतना मत सोचिए, मैं जो आपसे कह रहा हूं उस बात पे फोकस करिए बेटा। इंडियन नेवी में अभी जो तुम्हारी एक मेरिट आने वाली है 30 नवंबर को, ये ध्यान रखना मेरे बच्चे, इसमें बहुत सारा लड़का अभी दोबारा से फिर से सेलेक्ट होगा। और इसको सिलेक्शन, इसको सेलेक्ट होने के बाद में आपको जो अप्रैल में आपकी जो ज्वाइनिंग होगी उसमें एक बात ध्यान रखना, आपको बहुत ही अलर्ट रहने की जरूरत है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए 3 से 4 महीने का जब टाइम ड्यूरेशन हो जाता है तो उसमें मेडिकल दोबारा से होता है, तो मेडिकल भी आपका दोबारा होगा। यहाँ पे कुछ लड़के ऐसे होंगे जिनका इंडियन नेवी में हो जाएगा, लेकिन इंडियन एयरफोर्स में भी उनका फेज 1 क्लियर है। तो मैं उनको यही कहना चाहूंगा, आप इंडियन नेवी का इंतजार करें अप्रैल के लिए, वो ठीक है, लेकिन फिलहाल आपको जरूरत है इंडियन एयरफोर्स के फेज 2 की भी तैयारी करने की, क्योंकि इंडियन नेवी बाद में ज्वाइनिंग है। फिलहाल आप इंडियन एयरफोर्स में भी अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करके चलें तो ज्यादा बेटर रहेगा।
बाकी आप इन चीजों को लेकर के इतने ज्यादा मायूस ना हो कि इंडियन नेवी की कट ऑफ कैसी रहेगी, क्या रहेगी। बेटा अभी बहुत सारे लड़कों का सिलेक्शन होना बाकी है इंडियन नेवी में, ठीक है। आप थोड़ा सा धैर्य बना के रखें, अब ज्यादा दूर नहीं है वो दिन जब आपकी मेरिट आने वाली होगी, तब उस समय पे हम आपसे बात करेंगे कि vacancy आपकी 5000 प्लस थी या नहीं थी, ठीक है बच्चों। Thank you, love you so much, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना बच्चों, ठीक है।